के भैया हैं छोटे वाले, मेरी सासू माँ के, अंशु के पापा। उस टाइम पे मेरी मम्मी ने तो बाद में गलती की, उनके काफी टाइम बाद अंशु के पापा ने मेरे पति को मरे हुए तीन दिन हुए होंगे, तीन चार दिन, और वो अंशु से बोलते हैं कि राजवीर के जो भी मतलब ग्रो अप पे हमारे म्यूचुअल फंड सारी चीज़ें और मेरी जो भी डिटेल है चैनल्स की जो अकाउंट सारी चीज़ें अंशु तो मुझे ला के दे, मैं देखूंगा, मैं करूँगा। और तेरी उसका सपना का क्या है, वो तो अभी क्या उम्र है उसकी, वो तो भाग भूग जाएगी, शादी कर लेगी दूसरी, चले जाएगी, ये चीज़ें मैं देखूंगा, मुझे दे।
फ्रेंड्स, सपना की एक वीडियो से मानो सब कुछ ख़त्म हो गया। जी हाँ दोस्तों, सपना ने अपने ससुराल की सच्चाई बताई। वही ससुराल जिसको हम समझते थे कि सपना के सपोर्ट में है। राजवीर के जाने के बाद अंशु, जी हाँ दोस्तों, अंशु के पापा ने सपना पे बहुत ही गंदा इल्ज़ाम लगाया। अंशु ने सपना का जितना साथ दिया, अंशु के पापा ने अंशु से कहा कि तू छुपके छुपके सपना का जो चैनल की आईडी है और सपना के बैंक अकाउंट के जो डिटेल्स है सब कुछ लेके तू मुझे दे दे, मैं हैंडल करूँगी। उसका क्या भरोसा, पच्चीस साल की है, कभी किसी के साथ भाग जाएगी, उसका क्या भरोसा। और जितने भी सब म्यूचुअल फंड्स वगैरह जो कुछ भी है तू सब कुछ मुझे दे दे। तो क्या सपना के जो मामा ससुर है वो इतने लालची हैं और सपना के कैरेक्टर के बारे में इतना गंदा बोला, यहाँ तक कि सपना की सासू माँ ने भी अपने भाई का साथ दिया। सपना के मायके वाले जब भी आते हैं, सपना की सास बहुत ही गंदे तरीके से सपना के मायके वालों को घूरती है, पर उनके सगे भाई ने जब सपना के खिलाफ इतना गंदा बोला तो उन्होंने अपने भाई को हंसते खेलते माफ़ कर दिया। तो क्या ऐसा तो नहीं कि राजवीर के जाने के बाद कहीं ना कहीं सपना के सासू माँ के मन में सपना के लिए दबी सी नफरत।